Kitchen kraft में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम देखेंगे कि आंवले को पूरे साल के लिए हम किस तरह से स्टोर कर सकते हैं। आंवले के अंदर बहुत सारी मात्रा में विटामिन सी और अन्य विटामिन होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप इस तरह से उसे स्टोर करके पूरे साल उसका जूस बनाकर पी सकते हैं और उसका फ़ायदा ले सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और बाजू में दिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले।
स्टोर करने के लिए मार्केट में इस तरह के बनारसी आंवले मिलते हैं तो वो ले, इसके अंदर बिल्कुल भी रेशा नहीं होता और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। मेरे पास इस तरह का चॉपिंग बोर्ड है तो उस पर मैं आंवला कट करने वाली हूँ। आंवले को मैंने पहले अच्छी तरह पानी से धो लिया था। आंवला धोने के बाद कॉटन के कपड़े पर इसे फैला दे ताकि वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। इस तरह के हमें इसके छोटे-छोटे पीसेस करने हैं। आंवला एक ऐसा फल है कि जिसको इस तरह से कट करने के बाद भी उसका विटामिन सी बरकरार रहता है। तो आप इस तरह से इसे कट करके पूरे साल स्टोर करके उसका जूस बनाकर पी सकते हैं। अगर आपको आंवले का पाउडर बनाना है तो भी आप इस तरह से पाउडर बना सकते हैं। इस तरह से इसके छोटे-छोटे पीस कर दे और इसे घर में ही सुखा दे और फिर उसका पाउडर बना ले। अगर आपके पास चॉपिंग बोर्ड नहीं है तो नाइफ की मदद से भी आप इसे बहुत ही आसानी से कट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो किलो आंवला लिया है। आप थोड़ा-थोड़ा आंवला ले, दो तीन किलो, और उसे कट करके स्टोर करें। मैं स्टोर करने के लिए 10 से 15 किलो आंवले लेती हूँ। इस तरह से हमें सारे आंवले कट कर लेने हैं। आंवला कट करने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक मिलाएंगे। नमक इसके अंदर प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। दो किलो आंवला में मैंने तीन चम्मच नमक मिलाया है। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक मिलाने के बाद तुरंत ही हम इसे स्टोर करने के लिए रख देंगे, क्योंकि नमक डालने की वजह से आंवले में से पानी निकलेगा। अभी नमक अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। आप चाहे तो इसे प्लास्टिक के कंटेनर में भी स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्टोर करने के लिए इस तरह की जो जिप पाउच बैग आती है वो ली है। ये बैग आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इसमें स्टोर करने से जगह का कम इस्तेमाल होता है और छोटी जगह में भी हम ज़्यादा आंवले स्टोर कर सकते हैं। पूरे आंवले को एक साथ स्टोर मत करें, इस तरह से छोटे-छोटे पाउच बनाकर स्टोर करें और जिस तरह से हमें ज़रूरत हो उस हिसाब से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम वाली जिप पाउच बैग ली है। ये बैग आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है।
जब भी आपको आंवले का जूस बनाना हो तो फ्रीज़र में से इसे 10 से 15 मिनट पहले निकाल ले और उसे थोड़े से पानी में रख दे और फिर उसी पानी के साथ उसका जूस बना ले। अभी एक बैग तैयार है, उस तरह से हम सभी आंवले को स्टोर कर लेंगे। 500 ग्राम की जिप पाउच बैग में एक किलो आंवला स्टोर हो जाता है। तो आप इस तरह आंवला ज़रूर स्टोर करें और आपके व्यूज़ कमेंट करके बताना मत भूलें। अगर आज आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो उसका लाभ आप औरों को अवश्य दें। ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। तो कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।